हलो इभरिवान समय लेकर आया हूं वह एक और स्पेशल क्लास आपके लिए जो स्पिकिंग का है तो मेरे साथ आप लर्न करेंगे मैं आपको एक्स्प्रेइन करूंगा वो इंपोर्टेंट क्वेस्टेंज या वो इंपोर्टेंट वर्ड्स जो आपके डिली लाइफ में आप इस लिल्च आपके यस्टरड दिशा वि ум मेरे इस वेंपोर्टेंट वर्स यह वो एक्स पर लाइफ जिश्क बर्ड्स को एस या नहीं अवे नेगे अपटने देंगे इस टरूर महल जब चक्र आपक पर इसको करूंगा तो मेरे साथ आप जरूर आप जानेंगे हो और गुड नाइट, गुड नून, गुड इवनिंग, ठीक है, नाइट, एटसेटरा, यह वाली वर्ड्स थे, उससे रिलेटेड, कुछ रिलेशन्स थे, ठीक है, नेक्स्ट, गुड इवनिंग, गुड नून, और गुड नाइट, हाई, हैलो, Hello, Sir, Madam, Madam, Cousin, Cousin, Grandfather, Grandmother, Uncle, Angle, Ant, Ant, Mr., Mr., Mr. and Mrs. So, yesterday, मैंने आपको बात किया था, इन वर्ड्स के बारे में, जिसे कि आप इन से रिलेटेड और भी बहुत सारे सेंटेस आपने इस्टेडे बनाये होंगे, तो मैंने कल आपको एक चार्ट दिया था, इस्पेशल तोर पे, और उसमें से आपने डिफ्रेंट तरा के, I hope, सेंटेंस आपने बनाये होंगे, तो मैं एक बार फिर उन सेंटेंस पे जाओंगा, तो वो सेंटेंस आपके लिए, वेरी हेलफुल है, Okay, so मेरे चार्थ, आप यू नू कीवाल शाओंग, बार्णेग, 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 ने कि लू बार्णेग, sister and brother mother and father and father so your words will say to me good morning uncle good evening uncle good good noon uncle good night uncle good morning auntie good evening auntie good noon auntie good night auntie so your words will revise me then again good morning sister good evening sister good evening brother good noon sister good noon brother good night sister good morning brother good evening brother good noon brother good night brother next good morning mother good evening mother good noon mother good night mother next good morning father good evening father good noon father and good night father good sir very good very good very good good morning good wiem good evening good morning good morning good morning good evening good evening बेड पर जा रहे हैं, बेड पर sleeping के लिए जा रहे हैं, उस ताइम पर आप कहेंगे, या work से return हो रहे हैं, या उनको उस ताइम पर leave कर रहे हैं, जब आपको ये chances कम हैं, कि आप उन्हें नेक्स टाइम नहीं पाएंगे, या अब मिलना नहीं है, आप morning में मिलना है, so at the time you can see, here या पर इतना आप उन्हें बॉल सकते हो, देखो हाई, हाई का meaning basic रूप से क्या होता है, हाई, तो देखो हाई एक ऐसा word है, जिसमें आप, जिनसे आप एक तरह से न, अलग separate होने के लिए, या एक तरह से एक wonder, surprise करने के लिए, या स्वागत help, मतलब welcome करने के लिए आप उनक next, hi mom, hi mom, okay, so hi dead, hi dead, okay, so, मैं या पर आपको explain कर देता हूँ, hi, hi के बात mom, hi के बात dead, hi के बात sister, hi के बात brother, uncle, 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 etc, so, यहां पर आप इन वोड्स का यूज करेंगे, hello, hi के साथ, आप, hello का यूज करेंगे, hello का यूज करेंगे, तो देखो यहां पर, hi mom, hi dad, hi sister, hi brother, hi uncle, मेरे साथ बोलो, hello ma'am, hello dad, hi sister, hi brother, hi uncle, but, now, यहां पर बेसिक रूप से hello, hello का मिनिंग क्यों होता है, hello का मिनिंग क्यों होता है, hello, तो hello, देखो, hello का मिनिंग होता है, आपका सुनना, सुनना, सुनना का मतलब धियान देना, किसी की बात पर धियान देना, तो बेसिक रूप से, when you use mobile phone, when you use mobile phone, तो you ask and you, your signal is the first is here, hello, hello, आपका first signal कान सा होता है, hello होता है, तो आप hello करते हो, ठीक है, uncle को, brother को, sister को, जब भी आपका भी phone उठाते हो, तो आप पर पहले word, hello बोलते हो, hi आपका आगया, is right ना, तो यह सारी words आपको एक तरह से not करना है, अपनी not book में एक तरह से not करके रखना है, okay, so, sir and madam, देखो basic रूप से sir किसके लिए आता है, hello sir, तो मैं यह आपे not कर सकता हूँ, देखो, hello sir, hello madam, hello madam, hello cousin, hello cousin, hello grandfather, hello grandfather, hello grandmother, hello grandmother, hello uncle, hello uncle, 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 hello aunt, hello aunt, okay, तो यह word आपके लिए very helpful है, और इन words को आप daily life में use करेंगे, और daily life में आप इनको इस्तेमाल करेंगे, अपनी conversation में, ठीक है, यह सारे words मैंने आपको लिख दिया है, इसके अलावा, जो भी आपके family में, जो भी members हैं, जिसे के आप और correct कर सकते हो, जिसे सबसे पहले क्या हो गया, आपका son हो गया, son का मिनिंग, आपका बेटा, daughter, ठीक है, daughter, husband, husband, ठीक है, wife, wife, nephew, niece, niece, ठीक है, तो यह words आपके लिए very helpful है, और इनके साथ साथ, बहुत सारे, इसके अलावा, जो इतने और words, relation में, आपके family में, उन words का आप use करेंगे, ठीक है, तो इन words को आप बार-बार, बोल-बोल करके not करेंगे, okay, very good, not, any questions, not, okay, let us start now, आगे चलते हैं, देखे, कुछ और important words में आपको बताऊंगा, यह words आपके लिए very helpful होते हैं, देखो, जब कभी हम आपस में मिलते हैं, जब हम कोई-सी से कोई चीज लेते हैं, तो हम कुछ बोलते हैं, किसी को कुछ देते हैं, तो और बॉलते हैं, जैसे मेरे हाथ में यह पहने है, मारकर है, मैं मारकर आपको दूँगा, तो क्या, आप क्या बोलेंगे मुझे, ठीक है, आप साइड जाते हैं, कहीं function होता है, party होता है, on road पर जाते हैं, तो वहाँ पर आप कहते हैं, please give me side, okay, तो या, anyway, कुछ भी mistakes हो जाती है, तो आप किसी को सामने वाले को आप थोड़ा सा, leave करते हैं, for second, ठीक है, कोई बात नहीं, don't worry, ठीक है, तो कुछ other words आप स्पीक करते हैं, तो उन words पर में बात करूँगा, अज आप से, पर नहीं, दिखो, मेरा पहला वर्डोध आपको, number 1 please, please आपका word, number 2nd, आपका thank you, thank you, तेखो please का मिनंग होता है, धन्यवाद, please का मिनिग होता है, कर पया, take it, कर पया, and thanku का उन्यवाद, आपका धन्यवाद, आपका, शुक्रिया शुक्रिया या आपका धन्निवद ठीक है, next नमबर थाइड होता है नमबर थाइड होता है welcome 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 का मिनिंग होता है, स्वागत ठीक है, नमबर फॉर आपका kindly kindly means भी आपका किर्पिया kindly means भी आपका किर्पिया नमबर फॉर फॉर पाइडन पाइडन का मिनिंग होता है, छमा करना यानि माफ करना किसी को, ठीक है next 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 six word next six word sorry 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 means भी आपका करना sorry sorry means pardon, excuse me excuse me okay excuse me excuse me भी एक तना से छमा करना या बाफी मांगना या अलग हटना after you after you yeah allow me yeah allow me next that is all right that is all right that is all right yeah it is my pleasure it is my pleasure okay so let us start देखिए मेरे साथ please please का मेनिं किर्पया कोई भी चीज आप किसी से लेंगे demand करेंगे side लेंगे कहीं जाएंगे किसी की कोई चीज लेंगे तो आप वहाँ पर आप please का इस्तमाल करेंगे please का यूज करेंगे ठीक है next जब आप किर्पया करेंगे please कहेंगे ठीक है तो और वह आपको कुछ दे देगा तो तब आप क्या करेंगे thank you बोलेंगे उनका शुक्रिया बोलेंगे ठीक है या आप ने मुझे से पहन लिया आपने अपना सारा काम किया ठीक है जब आप मुझे रिटर्न करेंगे तो मुझे आप क्या करेंगे thank you बोलेंगे ठीक है तो मैं क्या बोलूँगा आपको welcome बोलूँगा welcome का मिनिग स्वागत करना ठीक है भाई ठीक है so अब यहाँ पर दुबारा समझ लो ठीक है देखो यहाँ पर यह लड़का यह लड़के से क्या लेता है कोई चीज लेता है यह एक बुक पैल लेता है यह एक पैल लेता है ठीक है पैल लेता है ठीक अब यह पैल लेया तो इसने क्या क्या इसने लड़के नहीं इससे क्या क्या ठीक है extra ऍटे die आब क्या होता है इसने अंपना राइटिंग किया जो भी राइटिंग करना था अमड्रील जो हम निए अप्लिकेशन लिख नट D ठीक कुछभी कॉपी करना था इंट्वेशं लिखना था टेकिटेशं लिखना था些 Reinent व्टिशन राइटिंग एट्सेटर्र जो भी करना ता है question को solve करना था और work किया उसको करने के बाद के सैंस में होता है, cliches के सैंस में इह उंपर इक तरह से a Morality की तरफ इशारा करता है क यह वे मिडिक होता है जाना चाहिए जाने चाहिए कितनी बड़ी गल्ती क्योंना हो जाया Is Right, अक्सर में माप करने की कोशिश नहीं, बलकी कर देना चाहिए, क्योंकि पाड़न करना, चुमा करना, Sorry, Sorry Baba, ठिक है, कहते हैं, Sorry, Sorry करना, Sorry, Sorry मतलब चुमा करना, मापी मांग लेना, Pardon, चुमा करना, Excuse Me, चुमा करना, रहे साइड होना, अलग को, Okay, After You का मतलब आपके बात, प मुझी आगेया दे मुझी जाना है यारी इसका मिनिंग क्या होगा अग्या थैं मुझे पर मिशन दे जाना है और आफ्टर यू का मिनिंग क्या होगा पहले आप लेली जी आफे बाद में चल जाओंगा इस इतम 하지만 होज़े जो आप पढने का चांस है आपका किसी एंट्री करने का चांस आया you are entering in the hall तो आप you are waiting outside from the hall but you are telling the someone who is standing the front of you please after you मैं आपके बाद आजाओंगा आप पहले चलिएगा is right now allow me allow me का आप आप किसी से कहना है जी please give me allow me मुझी आप entry करने के लिए आप permission दे entry करना है ठीक है that is all right this that is all right का मिनिंग बिल्कुल राइट है इसमें कोई problem नहीं है यह बिल्कुल ठीक है that is all right okay next it is my pleasure यह मेरा काम है मेरा शॉक है यह मेरा हैबित है जैसे कि आप कभी कि बोलते हो thanks बोलते हो ठीक है तो यहाँ पर it is my pleasure यह मेरा work है मेरा action है चलिए एक रिवाइजन करिए मेरे साथ now come to the topic देखो good morning good evening good noon good night hi hello sir madam cousin okay grandfather grandmother uncle aunt mister mistress ya mister okay यह सारे words है जो आपके daily life में यूज होने वाले हैं और आपके बेरी helpful है टीक है मैं बता जेता हो देखो good morning का मतलब वह सलाम होता है जो सुभा के टाइम में होता है morning में होता है टीक है evening good evening शाम को होता है इस राइट good noon दो पहर में 12 बजी होता है okay 12 good night good night bed पर जाते time होता है hi hi एक ऐसा word है जो आपको welcome के sense में हो ने उने जो सब्सक्राइब milliseया है अभी बाधन के रुक में hello hello का भालब एक तरह से एक hearing word है hello hello is Taminaakort यह एक तरह से hearing word है जो एक तरह से संबोधन के लिए बोला जाता है Sir एक respected word है जो male के लिए use के जाएगा Madam एक respected word है जो female के लिए use के जाएगा But cousin जो होता है वो अपने कोई brother या sister दोनों के लिए आता है But यह आपका ममेरा भाई भी हो सकता है Momera भी हो सकता है Fufera भी हो सकता है Chachera भी हो सकता है Khalera भी हो सकता है Mausera जिससे आप बोलता है Number 1 Momera Number 2 Mausera Number 3 Chachera Number 4 Fufera Abhi बेहन भी हो सकती है Gender change हो गया So Momeri बेहन Chacheri बेहन Khaleri बेहन And Fuferi बेहन तो आपको यहाँ पे Sister English में यूज नहीं करना है Kazi नहीं लगेगा बस इन आठो के लिए कितने हो गए 8 हो गए देखो यहाँ पे Number ठीक है यह यहाँ पर यह फिमेल हो गया और यह आपका मेल हो गया अभी है Momera भाई Pufera भाई खलेरा भाई ठीक है एंड चचेरा भाई चचेरी बेहन ठीक है तो खलेरी बेहन Puferi बेहन एंड ममेरी बेहन 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 इन फोर के लिए आपको कजिन कहीं यूज करना है ठीक है आपको कजिन ब्रॉदर कजिन सिस्टर नहीं लगाना है ठीक है यह बात याद रखेंगे यानि कजिन ब्रॉदर कजिन सिस्टर का यूज नहीं करना है आपको कजिन का यूज करना ठीक है He is my cousin He is my cousin She is my cousin He was my cousin She was my cousin इस तरह से यूज करना ना कि He was my brother He was my cousin brother He was cousin brother नहीं यूज करना है, okay, next, so, good morning, uncle, good evening, good noon, good night, uncle, auntie, आप लगाएंगे, sentence बनाएंगे, okay, please, किर्पिया, thank, मेरे साथ बोलो, please, किर्पिया, thank you, आपका शुक्रिया, welcome, kindly, pardon, चमा करना, sorry, excuse me, after you, allow me, it is all right, yeah, it is my pleasure, okay, hi mom, hi dad, hi sister, hi brother, hi uncle, hi sir, hi madam, hi cousin, hi grandfather, hi grandmother, hi aunt, hello mom, hello dad, hello sister, hello brother, hello uncle, hello sir, hello madam, hello cousin, hello grandfather, hello grandmother and hello aunt, hi son, hi daughter, hi husband, hi wife, hi nephew, hi niece, hello son, hello daughter, hello husband, hello wife, hello nephew and hello niece, these words are the most important and very helpful है, आपके, इन words को आप अपनी note book में note करकर रखे, क्योंकि ये words आपके आने वाले classes के लिए very helpful होने वाले है, और इनका अगली classes में एक बहुत बड़ा use होने वाला है, so, you will speak English definitely, और इनको daily आप प्रक्टिस करेंगे, मेरे साथ, मैं हूना, मैं आपकी help कराऊंग okay, so, please, अगर new, तो, you subscribe my YouTube channel, Instagram, Facebook and Facebook page and subscribe my YouTube channel and like my video and share my video with your friends, thanks for watching my video, आप मिलता हूं, so, see you in the next video, वीडियो में, और ये मेरी classes 22 April तक continue आएंगी, आप प्लीज इनना मिसना करें, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए very helpful होने वाले है, only 30 days के आपके लिए, ये वीडियो है, thanks for watching my video, like my video, share my video, bye bye